प्रजापिता ब्रह्म कुमारिज इश्वर्य विश्व विद्याले केंद्र रिवालसर एवं विश्व हिंदू परिशत प्रखंड रिवालसर ने आज गीता जैन्ती महुत्सव के उपलक्ष पर एक सयुक्त कारिक्रम का आयोजन किया जिसमें प्रजापिता ब्रह्म कुमारिच के मुख्य वक्ता बीके किरन दीदी जी एवं विश्वे हिंदू परिषत के प्रदेश अध्यक्ष लेकराज राणाप जी मुख्य रूप से मौजूद रहे इस अफसर पर इनके साथ करनल प्रताप सिंग भी मौजूद रहे ब्रह्म कुमारी केरन दीदी ने इस कारिक्रम में लोगों को जीवन में गीता के महत्व के बारे में बताया था उसमें बताई बातों का जीवन में अनुसरन करने का हवाहन किया इस अफसर पर करनल तारा प्रताप सिंग राना जी ने भी अपने विचार सांचा किये विश्वे हिंदू परिशत प्रखंड रिवाल सर ने कारिक्रम में आय सभी लोगों को भगवत गीता का वित्रन किया इस रूप से जिंती मना रहे हम सब जानते हैं कुरूक शेतर के मैदान में कि भगवान ने जब अर्जुन जिसके सामने सभी अपने रिष्टे नाते एक दुश्मन के रूप में देख रहा था और उस समय उसने अपने हथ्यार उठाने से इंकार कर दिया तब भगवान ने उसको तुमारा धर्म क्या है उसका उपदेश दिया और वहय उपदेश कोई धर्म का जात्पात का संप्रदाय के लिए नहीं था लेकिन पूरी मानव जाती के लिए था गीता से ही जो डिखा हुआ है कि आज से प्रमात्मा पिता ने कहा है कि आज से 5000 वर्ष पहले मैंने ये गीता का ज्यान स्वयम आकर दिया था और आज भी दे रहा हूँ और इस 5000 वर्ष के बाद फिर से पुनरावरिती होगी फिर से ये ग्यान दिया जाएगा अखिर भगवान ने इसमें चुग कर्मों की गुहेगती समझाते हुए अरजुन को कहा कि जब तक करम स्रेष्ट मारे नहीं होते हैं धरम उखिव नहीं होते हैं जम्मान भी यह समझने लग जाता है और उसके जीवन में पुन्य होने लगते हैं तो उसका जीवन अवस्षे कर लगा को सहस्ता से उ इतलए उस हिमाचिल प्लस न्यूस के लिए रिवाल सर से ओम प्रकाशी रिपोर्ट